दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में देखेंगे जो UP police constable का आपके पहली शिफ्ट का पेपर हुआ है 31 अगस्त को, उसके सारे क्वेश्चन देख लेते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक बात कहूँगा, जो लोग नए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए गाइस, पहला क्वेश्चन है, आर्थिक सहयोग और विकास संगठन OEDC किस प्रकार आर्थिक विकास का समर्थन करता है? तो देखिए इसका हो जाएगा ऑप्शन बी, आर्थिक और सामाजिक कल्याण में सुधार करने वाली नीतियों को बढ़ावा देकर। अगला देख लेते हैं क्वेश्चन आपका, किस वर्ष अपोलो 11 मिशन ने चंद्रमा पर मानव को सफलतापूर्वक उतारा था? इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा ऑप्शन डी, सन उन्नीस सौ उनहत्तर में। अगला है, विश्व के सबसे बुजुर्ग व्यक्ति का क्या नाम है जिनकी अप्रैल 2024 को 114 वर्ष की आयु में मृत्यु हो गई? तो इसका हो जाएगा option A, Juan Vincent Vicente Perez Mora. अगला है, खिलजी वंश की स्थापना जो है वो किसने की थी? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा ऑप्शन बी, जलालुद्दीन खिलजी ने की थी। अगला है, साइबर सुरक्षा में एन्क्रिप्शन का उद्देश्य जो है वो क्या होता है? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन बी राइट आंसर, अनधिकृत पहुंच को रोकने के लिए डेटा को कोडित रूप में कन्वर्ट करना। अगला है, संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष UNFPA का मुख्यालय जो है वो कहाँ पर स्थित है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा ऑप्शन सी, न्यूयॉर्क में स्थित है। अगला है, स्वर्ण क्रांति का संबंध किसके उत्पादन से है? स्वर्ण क्रांति का संबंध जो है ऑप्शन सी आपका राइट आंसर बनेगा, बागवानी और शहद के उत्पादन से है। अगला है, कांगो घाटी किस महाद्वीप में पाई जाती है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा ऑप्शन बी, अफ्रीका महाद्वीप में पाई जाती है। अगला है, विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है? विटामिन सी की कमी से ऑप्शन ए आपका राइट आंसर बनेगा, स्कर्वी रोग होता है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के किस अनुसूची में अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जनजातियों के प्रशासन और नियंत्रण के संबंध में प्रावधान है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा ऑप्शन ए, पांचवी अनुसूची। अगला है, निम्नलिखित में से किसने सप्तांग राजनीतिक तर्कसंगतता का सिद्धांत प्रतिपादित किया था? यहाँ पर राजनीति की जब भी बात आए तो वहाँ पर आप ऑप्शन डी कौटिल्य लगाइएगा, कौटिल्य आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला, उत्तर प्रदेश के उच्च सदन को क्या कहा जाता है? उत्तर प्रदेश के उच्च सदन को कहा जाता है ऑप्शन डी विधान परिषद। विधान परिषद जो है वो आपका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन क्वांटम उलझाव या एंटैग सॉरी एंटैगलमेंट की अवधारणा का सबसे अच्छा वर्णन करता है? तो ऑप्शन ए, यह एक ऐसी घटना है जिसमें कण इस प्रकार एक दूसरे से जुड़े रहते हैं कि एक कण की अवस्था दूसरे कण की अवस्था को तुरंत प्रभावित करती है, चाहे उनके बीच कितनी भी दूरी क्यों ना हो। अगला है, ताजमहल का पीलापन का प्रभाव क्या होता है? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन डी, अम्ल वर्षा। अगला है, भारतीय पेट्रोलियम संस्थान जो है वो कहाँ पर स्थित है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा ऑप्शन सी, देहरादून में स्थित है। अगला है 2016 के विमुद्रीकरण के दौरान भारत के जो वित्त मंत्री थे वो कौन थे? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या बनेगा? ऑप्शन ए, अरुण जेटली थे। अगला है, मानव विकास सूचकांक एच डी आई का मुख्य लक्ष्य क्या है? तो देखिए इसका राइट आंसर बनेगा ऑप्शन ए, व्यक्तियों के समग्र कल्याण और जीवन की गुणवत्ता का आकलन करना। अगला, निम्नलिखित में से कौन सी भाषा भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल नहीं है? देखिए उर्दू तो है, तमिल भी है, संस्कृत भी है, लेकिन अंग्रेजी नहीं है। अगला है प्रसिद्ध कृति तंत्रलोक के जो लेखक हैं वो कौन है? तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर बनेगा अभिनव गुप्त। अगला, अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी 8 सितंबर को मनाया जाता है। अगला है आईएमएफ भुगतान संतुलन नियमावली के अनुसार वस्तुओं के आयात और निर्यात को यहाँ क्या बनेंगे प्रस्तुत किया जाना चाहिए। तो ऑप्शन बी एफओबी के आधार पर किया जाना चाहिए। अगला है भारतीय संविधान का अनुच्छेद 340 जो है वो किससे संबंधित है? इसका राइट आंसर बनेगा ऑप्शन बी पिछड़े वर्ग आयोग से संबंधित है। अगला है भारत में रेड कॉरिडोर लाल गलियारा जो है वो क्या है? तो ऑप्शन है आपका राइट आंसर बनेगा नक्सली माओवादी उग्रवाद से प्रभावित क्षेत्र कहलाता है रेड कॉरिडोर। अगला है कोबरा केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल की एक विशेष अभियान इकाई है, इसका अर्थ क्या होता है? तो इसका देखिए क्या होगा, commando battalions for resolute action. तो इसका ऑप्शन है आपका राइट आंसर बन जाएगा। अगला है भारत में राज्य स्तर पर वैट किस वर्ष लागू किया गया था? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा ऑप्शन बी सन 2005 में लागू किया गया था। अगला है नागालैंड की राजधानी क्या है? नागालैंड की राजधानी हो जाएगी ऑप्शन डी कोहिमा।
अगला है 2021 में कॉप 26 जलवायु सॉरी जलवायु सम्मेलन की मेजबानी किस देश ने की थी? तो ये की थी ऑप्शन डी, यूके ने की थी, यूनाइटेड किंगडम। अगला है लैंगिक समानता, महिला सशक्तिकरण और महिलाओं के खिलाफ भेदभाव और हिंसा को ख़त्म करने के लिए वैश्विक आंदोलन किस शब्द से परिभाषित किया जाता है? तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर बन जाएगा, L G B T Q plus अधिकार आंदोलन। अगला है, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, प्रसिद्ध भारतीय उपन्यास गोदान के जो लेखक हैं वो कौन है? तो इसका राइट आंसर बनेगा ऑप्शन ए, मुंशी प्रेमचंद्र। अगला है त्रैमासिक समाचार पत्र साइबर प्रवाह किस मंत्रालय द्वारा शुरू की गई एक पहल है? इसका देखिए क्या राइट आंसर बनेगा। इसका देखिए ऑप्शन बी या ऑप्शन सी में से आपका एक हो सकता है, गृह मंत्रालय या संस्कृति मंत्रालय। इसका मुझे श्योर नहीं पता, लेकिन आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। ओके, अगला देख लेते हैं। यहाँ देखिए जगह खाली है, यहाँ पर भरेंगे। साइबर स्टॉकिंग, साइबर स्टॉकिंग में ऑनलाइन उत्पीड़न शामिल है, जहाँ उपयोगकर्ता को ढेर सारे ऑनलाइन संदेशों और ईमेल का सामना करना पड़ता है। अगला है अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की रक्षा के प्रयासों के लिए 2021 में किसे नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा, मारिया रेसा और दिमित्री मुराटोव। अगला है साइट का मतलब क्या होता है? साइट का मतलब होता है, देखिए तो इसका हो जाएगा instruction, source instruction sorry instructional television experiment, ये आपका हो सकता है। तो इसमें थोड़ा सा डाउट है गाइस, हाँ यही वाला आपका हो जाएगा, सोर्स इंस्ट्रक्शनल टेलीविज़न एक्सपेरिमेंट, तो ऑप्शन है आपका राइट हो जाएगा राइट आंसर। अगला है संयुक्त अमी संयुक्त अरब अमीरात संघ, federation of United Arab Emirates की राजधानी क्या है? तो ऑप्शन है अबू धाबी। अगला है मानवाधिकार किसके पास हैं? तो सब लोगों के पास होते हैं मानवाधिकार। अगला है उत्तर भारतीय गायन ठुमरी का मुख्य विषय या थीम क्या है? तो ऑप्शन बी रोमांटिक या रोमानी और भक्तिपूर्ण। हरे चने का वैज्ञानिक नाम क्या होगा? तो तो ये हो जाएगा आपका बिगना, बिगना रेडिएटा आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है रेडियो एक्टिविटी की खोज का श्रेय किसे दिया जाता है? तो ऑप्शन डी हेनरी बेकरल। तो ये कर लिए मैंने जीके के क्वेश्चन। अब हम लोग हिंदी के भी क्वेश्चन देख लेते हैं। अब गद्यांश पढ़ सकते हैं, प्रश्न संख्या पचानवे से निन्यानवे तक प्रश्न भी हैं, तो डायरेक्ट हम लोग प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, त्राही त्राही मच जाने का अर्थ क्या होता है? त्राही त्राही मच जाना मतलब ऑप्शन बी हाहाकार मच जाना। अगला है टक्कर लेने का अर्थ क्या होता है? तुलना करना, लोहा मानना, टकराना, तो इसका हो जाएगा मुकाबला करना। अगला है लंदन बंदरगाह कहाँ पर स्थित है? तो ये हो जाएगा समुद्र तट पर। अगला है ब्रिटिश साम्राज्य ने अपनी नाविक शक्ति को इतनी प्रबल बना ली, तो इसके लिए क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी कोई इसके जहाज़ों का आना जाना ना रोक सके। अगला है मस्तूलों का जंगल कहने से लेखक का क्या अभिप्राय है? तो इसका क्या हो जाएगा? असंख्य मस्तूल। अगला है करुणालय के रचयिता कौन है? करुणालय के रचयिता हो जाएंगे ऑप्शन ए आपका राइट आंसर जयशंकर प्रसाद। अगला है किस शब्द का प्रयोग सदैव बहुवचन में होता है? तो देखिए गाय ये तो सेम है, लता वहन, तो इसका देखिए क्या हो सकता है? लता आपका राइट आंसर हो सकता है। थोड़ा सा डाउट है इसमें, लेकिन आपका लता राइट आंसर हो जाएगा। अगला है गंगा तट पर कुछ लोग भजन कर रहे थे, रेखांकित शब्द में कौन सा समास है? तो गंगा का तट, तो इसमें आपका समास हो जाएगा ऑप्शन ए तत्पुरुष समास आपका हो जाएगा। अगला है जाति शब्द का बहुवचन क्या होगा? तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर जातियां। अगला है अंबुज अंबुद शब्द युग्म के लिए सही अर्थभेद का चयन करें। अंबुज का मतलब क्या होता है? कमल। कमल किस में आ रहा है? ऑप्शन डी में स्टार्टिंग में कमल आ रहा है। और अंबुद का अर्थ हो जाएगा बादल, तो option D is right answer. अगला है वह खा रहा था मैं खा रहा था मैं कौन सा काल है? तो इसका देखिए क्या बनेगा, संदिग्ध भूत, तो option B is right answer. अगला निम्नलिखित में से वाक्य के शुद्ध रूप का चयन कीजिए। उनको एक पुत्र है, तो ये गलत, उनका एक पुत्र है, उनके एक पुत्र है, उन्हें एक पुत्र, तो इसका ऑप्शन भी राइट आंसर हो जाएगा, उनका एक पुत्र है। अगला है काव्य की शोभा बढ़ाने वाले धर्मों को अलंकार कहते हैं। इस उक्ति में प्रयुक्त धर्म शब्द का अर्थ क्या होता है? ऑप्शन है गुण।
अगला है, महिला जब भाषण दे रही थी उसकी आवाज़ में एक आकर्षण था। निम्नलिखित में से कौन सा इस वाक्य में प्रयुक्त आकर्षण शब्द का विलोम नहीं है? देखिए, विकर्षण होता है, अनाकर्षण भी होता है, अपकर्षण भी होता है, लेकिन विपकर्षण नहीं होता है। तो ये ऑप्शन है आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है, कबीश्वर का संधि विच्छेद क्या होगा? तो कबीश्वर का संधि विच्छेद देखिए ये होता है कवि धन स्वर। तो देखिए किसमें मिल रहा है? ऑप्शन बी में। तो option B is right answer. अगला, इस किस वाक्य में क्रिया वर्तमान काल में है? मैं तुम्हारा पत्र पढ़ रहा हूँ, हूँ तो वर्तमान काल में हो गया, बाकी में थे, उठी, थे आ रहा है, तो ऑप्शन है आपका राइट आंसर बन जाएगा। अगला है, जूते चाटना का सही अर्थ क्या होता है? तो ऑप्शन डी खुशामद करना। अगला, निम्नलिखित में कौन सा शब्द अव्यय नहीं है? देखिए कल अव्यय है, इधर भी है, आज भी है, लेकिन किसे नहीं है। अगला देख लेते हैं, निम्नलिखित में से सही तत्सम शब्द का चयन करें। तो तत्सम मतलब संस्कृत का शब्द, तो ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। मधुक जो होता है ये आपका तत्सम शब्द हो जाएगा। अगला है, जीभ का पर्यायवाची क्या होगा? जीभ का पर्यायवाची होएगा आपका ऑप्शन ए रसना। अगला है, जिसका कोई आकार ना हो के लिए एक शब्द क्या होगा? तो ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा निराकार। अगला है, बाल का स्त्रीलिंग क्या होगा? बालिका। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है, पर्णकुटी शब्द में समास है। बहुत ही सिंपल सा है, पर्णकुटी में समास हो जाएगा। ऑप्शन डी तत्पुरुष समास हो जाएगा। अगला है, शाश्वत का विलोम शब्द क्या होगा? तो देख लेते हैं, अनस्वर होता है नहीं, रहस्यमय भी नहीं होता है, सदैव भी नहीं होता है, तो आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी नस्वर। नस्वर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है, इंदिरा इंदिरा शब्द युग्म का सही विकल्प। तो देखिए इसका हो जाएगा ऑप्शन सी, इंदिरा जो होता है लक्ष्मी और इंदिरा इंद्राणी, तो ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है, बोलते समय मुख के कितने उच्चारण स्थानों का प्रयोग किया जाता है? तो टोटल हो जाएगा पाँच स्थानों का, तो option A is right answer. अगला है, मानव शब्द का विशेषण निम्नलिखित में से जो है वो क्या बनेगा? तो विशेषण जो बनेगा ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा, मानवीय बनेगा। ओके, विशेषण अगर मानव शब्द का बनाते हैं तो वो मानवीय बन जाएगा। अगला है, पिता कहानी के जो लेखक हैं वो कौन हैं?
तो पिता कहानी के लेखक हो जाएंगे ज्ञान रंजन, ज्ञान रंजन। बाकी के तीन ऑप्शन आपके कट हो जाएंगे। ओके, अगला है निम्नलिखित में से कौन सा काटना का तत्सम है? काटना का संस्कृत शब्द क्या होगा? तो कटित होगा नहीं, कटित होगा नहीं, कटन होगा नहीं, तो कर्तन आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो option B is right answer. अगला है तरंग तुरंग, शब्द युग्म का सही विकल्प चुनिए। देखिए तुरंग माने क्या होता है? घड़ा, सॉरी घोड़ा होता है, और तरंग क्या होता है? लहर। तो ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। तरंग का मतलब हो जाएगा लहर और तुरंग का मतलब हो जाएगा घोड़ा। अगला है आप डूबे तो जग डूबा का अर्थ क्या होता है? तो इसका मतलब होता है सब देखे, पहला है मरने के बाद कौन देखने आता है कि क्या हुआ, ये गलत। सबको अपने साम समान समझना, ये भी गलत। बुरा आदमी सबको बुरा कहता, ये वाला सही हो जाएगा आपका राइट आंसर। तो ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है महादेवी वर्मा को किस पुस्तक पर ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था? निहार के लिए मिला था? नहीं। रश्मि के लिए मिला था? नहीं। नीरजा के लिए मिला था? नहीं। तो यामा कृति के लिए महादेवी वर्मा को ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। अगला है आपका चमक उठी सन सत्तावन में वो तलवार पुरानी थी, रस भेद बताइए। तो हास्य रस होगा? नहीं। श्रृंगार रस होगा? नहीं। भक्ति रस होगा? नहीं। तलवार की जब बात आती है तो वहाँ पर हो जाएगा वीर रस। वीर रस का स्थायी भाव क्या होता है? उत्साह। अगला है निम्नलिखित में से किस वाक्य में अकर्मक क्रिया का प्रयोग किया गया है? तो बालक बहुत देर से रो रहा है, अम्मा खाना बना रही ये होगा नहीं, मजदूर चाय पी रहा है ये भी नहीं होगा, रमेश पुस्तक पढ़ रहा है ये नहीं होगा। तो ऑप्शन है आपका राइट आंसर हो जाएगा बालक बहुत देर से रो रहा है। अगला है मतैक में कौन सी संधि है? मतैक में संधि हो जाएगी ऑप्शन सी वृद्धि स्वर संधि, वृद्धि संधि। अल्प विराम का चिन्ह क्या होता है? तो ऑप्शन है आपका राइट आंसर हो जाएगा कामा जो होता है अल्प विराम हो जाएगा। अगला है कव्वाली शब्द में कौन सा लिंग है? कव्वाली गाई जाती है तो आपका स्त्रीलिंग हो जाएगा। तो option A is right answer. लगभग मैंने सभी क्वेश्चन जीके और हिंदी के करवा दिए हैं। अब अगले वीडियो में रीजनिंग के सारे क्वेश्चन देखेंगे पूरे के पूरे, फिर मैथ के भी वीडियो देख क्वेश्चन देख लेंगे। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। Thank you, धन्यवाद।